हेलो व्हाट्सअप गाइस, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग सब अच्छे होंगे एकदम। तो आज हम बात करेंगे SHRI SHANKARACHARYA institute of medical science and campus के बारे में, ठीक है? तो आज की वीडियो बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो एंड तक देखिएगा और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, जिससे कि लेटेस्ट नोटिफिकेशंस आप लोग को मिल सके वीडियो की। बात करेंगे आज हम SHRI SHANKARACHARYA institute of medical sciences and campus के फ़ीस के बारे में, कोर्सेज़ के बारे में, प्लेसमेंट्स के बारे में, इसके पूरी डिटेल हम लोग इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है? तो वीडियो एंड तक देखना। सबसे पहले देख सकते हैं आप लोग स्क्रीन पे कितना सुंदर आप लोग को दिख रहा होगा यहाँ का नज़ारा। ये तो केवल एक ही पिक है, आप लोग गूगल पे जाइए, आप लोग को बहुत अच्छे अच्छे पिक्स देखने को मिल जाएंगी शंकराचार्य की, ठीक है? बात कर लेते हैं SHRI SHANKARACHARYA TECHNICAL CAMPUS के हाईलाइट्स के बारे में। सबसे पहली बात, ये नाइनटीन नाइनटी नाइन्टी में आप लोग का क्या हुआ था, इस्टेब्लिश हुआ था। लोकेशन इसकी भिलाई 25 एकड़्स में फैला हुआ है, सी एस वी टी यू के अंदर आता है, मतलब छत्तीसगढ़ स्वामी विवेकानंद टेक्निकल यूनिवर्सिटी के अंदर ये कॉलेज आता है। इस कॉलेज को all India council for technical education A I C T E द्वारा मान्यता प्राप्त है, अप्रूवल है। बात कर लें एग्ज़ाम्स की तो JEE main, N I M C E T, C G P T, GATE, NEET P G जैसे एग्ज़ाम्स के रैंक को ये एक्सेप्ट करता है। नंबर ऑफ कोर्स की बात कर लें तो 66 कोर्स हैं across 9 streams. Average package की बात कर लें तो 4 लाख पर एनम होता है 2019 के रिकॉर्ड के हिसाब से। बात कर लेते हैं टॉप कंपनीज जो यहाँ पे प्लेसमेंट के लिए आती है, वो है विप्रो, नेस्ले, टेक महिंद्रा जैसी कंपनियाँ। बात कर लें मोड ऑफ एजुकेशन की तो वो फुल टाइम एजुकेशन होती है और जो मोड ऑफ एप्लीकेशन होता है वो ऑनलाइन होता है। वेबसाइट की लिंक है W W W dot S S T C dot A C dot in. बात कर लेते हैं शंकराचार्य के एडमिशन प्रोसेस के बारे में तो यहाँ पे तीन तरह की कोर्सेज प्रोवाइड की जाती है, यूजी कोर्सेज, पीजी कोर्सेज और डिप्लोमा कोर्सेज। शंकराचार्य जो टेक्निकल कैंपस है वो एक प्राइवेट इंस्टीट्यूट है, ठीक है। तो यहाँ पे यूजी कोर्स की बात कर लें तो जेईई मेन, सी जी पी टी इत्यादि के एग्ज़ाम्स के रैंक के हिसाब से आप लोग को बीटेक प्रोग्राम कराता है ये, ठीक है। एम बी बी एस प्रोग्राम करने के इच्छुक कैंडिडेट जो हैं वो आप लोग को नीट एग्ज़ाम क्वालिफाई करना होगा, ठीक है, और अच्छा रैंक लाना होगा। उस रैंक के हिसाब से आप लोग को यहाँ पे आप लोग का एडमिशन होगा एम बी बी एस प्रोग्राम में। बात कर ले बी फार्मा की तो आप लोग को C G P P H T जो एग्ज़ाम होता है आप लोग को क्लियर करना पड़ेगा, ठीक है। बात कर लें पीजी कोर्सेज़ की तो पीजी कोर्सेज़ में एम टेक जो है वो आप लोग का गेट एग्जामिनेशन के थ्रू उसमें एडमिशन होता है। एम डी प्रोग्राम के लिए आप लोग को नीट पीजी एग्जामिनेशन क्लियर करना है। एम सी ए के लिए आप लोग को प्री एम सी ए टेस्ट और N I M C E T जैसे एग्जाम्स को क्लियर करना होता है। एम बी ए प्रोग्राम के लिए कैंडिडेट को CAT, MAT, C M A T, X A T, A T M A जैसे एग्जामिनेशन क्वालिफाई करनी होती है। एम फार्मा के लिए आप लोग को जी पी ए टी की एग्जामिनेशन क्लियर करनी पड़ेगी, क्वालिफाई करनी पड़ेगी। अब बात कर लेते हैं डिप्लोमा के लिए। इसके लिए आप लोगों को प्री पॉलिटेक्निक टेस्ट, जिसे हम लोग सी जी पी पी टी टेस्ट कहते हैं, सी जी पी पी टी टेस्ट मतलब Chhattisgarh pre polytechnic test qualify करना होगा। बात कर लेते हैं कुछ फैसिलिटीज़ के बारे में। पहली फैसिलिटी है आप लोग को boys and girls separate hostels मिलेंगे, फुल्ली फैसिलिटी वाले, ठीक है। बात कर लेते हैं सेकंड फैसिलिटी के बारे में जो कि है मेडिकल फैसिलिटी। आप लोग को यहाँ नंबर 1 मेडिकल फैसिलिटी मिलने वाली है। यहाँ पे आप लोग को लाइब्रेरी मिलेगी जो कि आप लोग twenty four into seven hours use कर सकते हैं। यहाँ पे आप लोग को स्विमिंग पूल मिलेगा, बैडमिंटन कोर्ट मिलेगा। यहाँ पे आप लोग को बैडमिंटन कोर्ट मिलेगा, बास्केट कोर्ट मिलेगा, म्यूज़िक रूम मिलेगा। तो खेल प्रेमियों और म्यूज़िक लवर्स के लिए ये एक नंबर वन कॉलेज में से एक है। यहाँ पे आप लोग को तरह तरह के प्लेग्राउंड्स मिलेंगे खेलने के लिए, ठीक है। बात कर लेते हैं यहाँ पे जिम भी है, यहाँ पे ऑडिटोरियम भी है, यहाँ पे कैंटीन भी है, रिकॉर्डिंग रूम भी है। तो जिम के शौकीन तैयार हो जाइए इस कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए। बात कर लेते हैं यहाँ पे एवरेज सैलरी पैकेज के बारे में, तो वो आप लोग का फोर लाख पर एनम होता है। हाईएस्ट सैलरी पैकेज है twelve lakh per annum. Main recruitees जो है विप्रो, नेस्ले, महिंद्रा, और यहाँ पे जो प्लेसमेंट परसेंटेज है सेवेंटी परसेंट है, मतलब बहुत अच्छा परसेंटेज है। कैसे? यहाँ पे जो है वो हंड्रेड बच्चों में से सत्तर बच्चे प्लेस्ड हो जाते हैं, मतलब विप्रो, नेस्ले, टेक महिंद्रा जैसी कंपनियाँ उन्हें अपने पास जॉब ऑफर देती हैं, ठीक है। तो एक बहुत अच्छा इंस्टीट्यूट है यार। और अब बात कर लेते हैं यार इसके एक मेन टॉपिक के बारे में जो कि है N I R F ranking. तो भारत सरकार की एक संस्था है एन I R F, ठीक है। तो उसके द्वारा इसे प्राइवेट इंस्टीट्यूट में सेवेंटी नाइन रैंक दिया गया है, ठीक है। तो ये एक बहुत अच्छी बात है, एक बहुत बड़ी बात है, ठीक है। तो आई होप ये वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा। कुछ बच्चे कमेंट करके लिखते हैं कि हमें कोर्सेज़ के बारे में जानना है, तो अगर आप लोग को कोर्सेज़ के बारे में जानना है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा इंस्टाग्राम आईडी है, आप लोग उसे फॉलो कर सकते हैं और वहाँ पे मुझे पूछ सकते हैं, क्योंकि मैं इंस्टाग्राम पे ज़्यादा एक्टिव रहता हूँ कंपेरेटिवली यूट्यूब, ठीक है। तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे भी मैसेज करके पूछ सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में यार, तब तक के लिए टेक केयर, बाय।